हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2024 की Love Tarot Reading। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि February मंथ में क्या आपके Partner की एनर्जीज़ होंगी, क्या आपकी एनर्जीज़ होंगी, फाइनली February मंथ में क्या होगा, कैसे छोटी-छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप February मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं, क्या आपके Partner के हार्ट कन्फेशंस हैं, यानी कि मन ही मन सीक्रेटली वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या आपको कहना चाहते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं February 2024 की Love Tarot Reading। तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि February 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। नॉर्मली हर महीने मैं आप लोगों के लिए तीन सेट ऑफ कार्ड्स निकालती हूँ, लेकिन इस बारी मैंने फोर सेट ऑफ कार्ड्स निकाले हैं क्योंकि ये February मंथ है, वैलेंटाइन मंथ है। और फोर्थ सेट ऑफ कार्ड में हम देखेंगे कि आपके Partner के क्या हार्ट कन्फेशंस हैं, क्या सीक्रेट मैसेजेस वो आपको देना चाहते हैं। और बाकी के तीन सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज, आपके Partner की एनर्जीज, February मंथ में क्या हो रहा है उसको देखेंगे। तो आपसे शुरू करते हैं जेमिनीज, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है थ्री ऑफ पेंटिकल्स। और ये कार्ड कहता है कि या तो आप किसी से गाइडेंस, एडवाइस, काउंसलिंग ले रहे हैं या फिर आप किसी कॉन्क्रीट टॉपिक पे अपने किसी खास इंसान के साथ या फिर जो भी लोग हैं आपकी लाइफ में उनसे डिस्कशंस कर रहे हैं। और कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। अब देखिए इन्हीं सब चीज़ों के लिए सब जेमिनीज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। लेकिन अगर मैं February मंथ के कार्ड देखूं तो यहाँ पर फाइट का कार्ड है, तो एक बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी हो सकती है जेमिनीज की आप दोनों के बीच में कुछ टाइम से फाइट हो रही है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं और आपको ऐसे लग रहा है जेमिनी, जेमिनीज की इस फाइट को अगर ठीक करा जा सके तो फिर आप दोनों के बीच में बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज रहेंगी, एक खुशी, एक हैप्पीनेस इस Relationship में रह सकती है। यहाँ पे हैप्पी डेज अहेड का कार्ड इसी चीज़ को कंफर्म करता है और इसीलिए शायद आप डिस्कशंस कर रहे हैं या फिर किसी खास इंसान के साथ चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं। शायद आप और ज़्यादा अंडरस्टैंड करना चाहते हैं कि कहाँ गलती हो रही है, कहाँ इशू और मसला रह रहा है, और इसीलिए शायद कुछ जेमिनीज गाइडेंस, काउंसलिंग, एडवाइस किसी से ले रहे हैं। एंड मिड February के लिए यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, कहीं नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करना चाह रहे हैं, लेकिन उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं।
और इसके लिए भी सब जेमिनीज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं कॉन्फिडेंस की कमी रह रही है। अब ये भी सब जेमिनीज के लिए डिफर करेगा, कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है आप खुद की फीलिंग्स या फिर खुद को लेकर उतना कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं। कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि Partner के ऊपर उतना कॉन्फिडेंस आपको नहीं रह रहा है। कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि Relationship को लेकर इतना कॉन्फिडेंट आप नहीं महसूस कर रहे हैं। लेकिन जो भी हो, डीपर लेवल के लिए मोटिवेटिंग का कार्ड कहता है आप खुद को मोटिवेट कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना कि हम थोड़े से मायूस हो जाते हैं, थोड़ा सा you know confidence में लैक कर रहे होते हैं, लेकिन हम अपनी सेल्फ टॉक को पॉजिटिव रखते हैं और मन ही मन you know again मैं कहूँगी खुद को मोटिवेट करते हैं, खुद को पॉजिटिव करते हैं, तो कहीं ऐसी सी एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं। एंड एंड February के लिए नाउ और नेवर लास्ट चांसेस के कार्ड कहते हैं कि आपको ऐसे लग सकता है कि कोई चीज़ अगर अभी आपने नहीं करी तो दोबारा आप नहीं कर पाएंगे। अब देखिए ये भी सब जेमिनीज के लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, तो कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने लिए स्टैंड लेना चाह रहे हैं, इस Relationship के लिए स्टैंड लेना चाह रहे हैं, या फिर कोई चीज़ बहुत टाइम से आप नहीं कह रहे थे, नहीं कह रहे थे या नहीं कह पा रहे थे और आपको लग रहा है कि बस अब हाई टाइम हो गया, अगर अभी भी नहीं बोला तो फिर एक पैटर्न सेट हो जाएगा और आप कभी भी नहीं कह पाएंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि Relationship में इश्यूज, मसले हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि अगर अभी आपने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लिए तो फिर आपको मौका नहीं मिलेगा। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस होंगे जहाँ पे जेमिनीज मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि अगर अभी नहीं किया तो कभी भी नहीं कर पाएंगे, ये लास्ट चांस आपको मिल रहा है और इसीलिए या फिर अदरवाइज आप थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, जल्दबाजी में एक्शन इनिशिएटिव्स या तो ले रहे हैं, लेना चाह रहे हैं, और देखिए जल्दी का काम शैतान का काम होता है, तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स लें लेकिन जल्दबाजी ना करें, इम्पल्सिव ना हो, क्योंकि पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं इमेच्योर एनर्जीज की भी बात करता है, तो बहुत इमेच्योरिटी के साथ आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज एक एंग्शियस एनर्जीज रह सकती हैं, एक रेस्टलेसनेस रह सकती है। और देखिए इस चीज़ को सुन के आप परेशान ना हो, क्योंकि ये रेस्टलेसनेस, ये एंग्शियस एनर्जीज सिर्फ और सिर्फ इसलिए रह रही हैं क्योंकि आप बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं, आप थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं और आपकी इमेच्योर एनर्जीज हैं। इस चीज़ को अगर आप चेक करके करेक्ट करेंगे तो एंग्जाइटी और रेस्टलेसनेस जो आप महसूस कर रहे हैं उसको भी बेटर कर पाएंगे। और अब देखते हैं जेमिनीज की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड उनके लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स है और ये कार्ड कहता है कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी वो चाह रहे हैं, कहीं बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए इन एंड आउट का कार्ड कहता है कि उनको ऐसा लग रहा है कि Relationship में एक स्टेबिलिटी नहीं है, एक सिक्योरिटी नहीं है। अब देखिए ये दोनों कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं।
और फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है, बहुत सारे जेमिनीज देख रहे हैं तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ जेमिनीज के Partner के लिए हो सकता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, एक स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, एक सिक्योरिटी चाह रहे हैं, उनको लग रहा है कि Relationship में बहुत चीज़ें इन एंड आउट हो रही हैं, ना तो कम्प्लीटली आप या आपके Partner इस Relationship में आ रहे हैं, ना ही कम्प्लीटली जा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि सरफेस लेवल के लिए तो बहुत एक उनकी तरफ से आपको महसूस हो सकता है कि भाई वो स्टेबिलिटी चाहते हैं, सिक्योरिटी चाहते हैं, लेकिन मन में कहीं चीज़ों को लेकर श्योर नहीं हैं। क्योंकि यहाँ पर I want more moments with you का कार्ड है, तो ज़्यादा मुझे दिखता है कि वो एक स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, एक सिक्योरिटी चाह रहे हैं, आपके साथ और ज़्यादा वक्त बिताना चाह रहे हैं, आपकी प्रेजेंस अपनी लाइफ में और ज़्यादा चाह रहे हैं। एंड कहीं हैंगमैन रिवर्स का कार्ड कहता है कि उनकी सिचुएशन ऐसी है जहाँ पे उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं, काफ़ी हो सकता है कॉम्प्रोमाइज़ेस कर रहे हैं, एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं। और कहीं देखिए ये भी सब जेमिनीज के Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन आपके साथ ज़्यादा वक्त बिताना वो चाह रहे हैं, आपकी प्रेजेंस अपनी लाइफ में ज़्यादा चाह रहे हैं और इसी को लेकर कुछ एडजस्टमेंट्स, कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस अगर उनको करने पड़े तो वो उसके लिए भी विलिंग रहते हुए दिख रहे हैं। By the end of February के लिए यहाँ पर एस ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है थोड़ा सा चीज़ों को लेकर या तो डीमोटिवेटेड हो रहे हैं, या फिर ओवर मोटिवेशन है, या तो ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं, या फिर ले रहे हैं और कहीं एक नई बिगनिंग वो करना चाह रहे हैं, एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं, लेकिन उस तरीके से कहीं फिर से मैं कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। एंड देखिए नई बिगनिंग सब जेमिनीज के Partner के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship में कैसे एक फ्रेश बिगनिंग करें, उससे रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है अपने पर्सनल फ्रंट में किसी लाइफ के एरिया में एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि इस Relationship में नए तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, जिससे कि चीज़ें आप दोनों के बीच में बेटर हो, जिससे कि Relationship नेक्स्ट लेवल पर जाए। और अब देखते हैं जेमिनीज की February मंथ में क्या हो रहा है। तो February स्टार्टिंग में बहुत कोई आप दोनों के बीच में इंटरैक्शन, बातचीत नहीं होती हुई दिख रही है। आप दोनों ही अपने अपने लेवल पर थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं या फिर जितना एक्शन इनिशिएटिव्स आप नॉर्मली लेते हैं उतने नहीं ले रहे हैं। अब यहाँ पे सब जेमिनीज और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन फाइट ऑलवेज फाइटिंग का कार्ड कहता है कि शायद आप दोनों के बीच में काफ़ी फाइट्स हो रही हैं, डिस एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, आर्ग्यूमेंट हो रही है और इसीलिए थोड़ा सा आप लोग चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ा सा बैक सीट ले रहे हैं। और कहीं देखिए मिड February के लिए इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी फाइव ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों को लग रहा है कि भाई ये फेयर नहीं है, क्योंकि देखिए स्पेशल टू मी का कार्ड कहता है कि आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए प्यार है, आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए फीलिंग्स हैं, लेकिन फिर भी चीज़ें अगर सरफेस लेवल पे ठीक नहीं हो रही हैं तो ये आप दोनों को ही ठीक नहीं लग रहा है, आप दोनों को ही लग रहा है कि भाई ये इस Relationship के लिए फेयर नहीं है। क्योंकि देखिए ये कार्ड अनफेयर एनर्जीज की बात करता है तो इक्का दुक्का जेमिनीज और उनके Partner के लिए और भी रीजंस रह सकते हैं जिसकी वजह से एक अनफेयर एनर्जीज महसूस कर रहे हैं, यानी कि आपकी जेमिनीज या आपके Partner की इंटेंशंस उतनी ठीक नहीं हैं। एंड एंड February के लिए यहाँ पर seven of pentacles reverse and intuitive insights के कार्ड्स कहते हैं कि थोड़ा सा इंट्यूटिवली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर यानी कि you know जो आप लोगों की गट फीलिंग कह रही है उसको फॉलो कर रहे हैं। एंड सरफेस लेवल के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि पॉज लेते हुए दिख रहे हैं, फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं कि क्या आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को करना चाहिए जिससे कि Relationship में चीज़ें बेटर हों, जिससे कि Relationship नेक्स्ट लेवल पर जाए। और इसी से रिलेटेड एक सोच रहती हुई दिख रही है, इसी से रिलेटेड एक प्लानिंग रहती हुई दिख रही है। तो देखिए कार्ड्स के February मंथ के कार्ड्स के हिसाब से स्पेसिफिकली मैं देखूं तो कहीं बहुत ग्रेट February मंथ नहीं रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे गाइडेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं आपको कहूँ तो आपके लिए मैं यही बोलूँगी जेमिनीज की आप मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करें, इम्पल्सिव ना हो एंड चीज़ों को कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं, क्या सोल्यूशन है उस पर ज़्यादा फोकस करें। ऐसा करेंगे तो February मंथ की एनर्जीज़ को बेटर करेंगे और जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं आपकी तरफ से वो आप ज़रूर लें। और अब जेमिनीज आपके Partner के हार्ट कन्फेशंस मैं रीड कर देती हूँ। तो सबसे पहला उनकी तरफ से आपके लिए मैसेज है, our love story is unfinished, मतलब हमारी लव स्टोरी अभी कंप्लीट नहीं हुई है। और स्पेसिफिकली देखिए जैसे कि कार्ड्स भी कंफर्म कर रहे हैं, कुछ इश्यूज मसले चल रहे हैं, किसी भी लेवल पे अगर डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है तो आपके Partner आपको ये कहना चाहते हैं कि this is not the end, अभी हम लोगों के बीच में चीज़ें एंड नहीं हुई हैं and distance is no barrier. तो देखिए मैं अभी आपको यही कह रही थी कि किसी भी लेवल पे डिस्टेंस अगर आ रहा है, जो कि अगेन मैं कहूँगी कार्ड्स कंफर्म कर रहे हैं, जैसे कि हमने फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स के कार्ड में देखा कि इतना ज़्यादा कोई एक्टिविटी आप दोनों के बीच में नहीं हो रही है। फाइव ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड भी कहता है कि इतना you know आप दोनों के बीच में बातचीत नहीं हो रही है, एक अनफेयर एनर्जीज महसूस हो रही हैं। और ये कार्ड कहीं किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक डिस्टेंस भी आप दोनों के बीच में आने की बात करता है और आपके Partner आपको ये मैसेज देना चाहते हैं कि जितनी भी दूरी आप दोनों के बीच में आ जाए किसी भी लेवल पे, वो रोक नहीं सकती है उनको आपसे लव करने के लिए या फिर आपसे दूर जाने के लिए। यानी कि दिल से, मन से वो हमेशा आपसे कनेक्टेड हैं और फिज़िकल लेवल पे स्पेसिफिकली कोई भी डिस्टेंस उनको आपसे दूर नहीं कर सकता है। और तीसरा मैसेज उनकी तरफ से है, everything is in divine order. तो जो भी हो रहा है डिवाइन की मर्ज़ी से हो रहा है और वो उस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं। तो देखिए ये है everything is in divine order, our love story is unfinished and distance is no barrier. तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए February 2024 की लव Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।